मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने हल्द्वानी मामले में हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। चीफ सेक्रेटरी और DGP के साथ स्थितियों की जानकारी ली। मुख्यमंत्री ने लोगों से शांति बरतने की अपील की है। साथ ही अफसरों को निर्देश दिया है कि शरारती तत्वों से सख्ती से निपटा जाए। वहीं नैनीताल के डीएम ने बनभूलपुरा में कर्फ्यू लगा दिया है। दंगाइयों के शूट ऑन साइट के ऑर्डर भी दिए गए हैं। हल्द्वानी में क्या हुआ है अब आपको ये विस्तार से बताते हैं। 8 फरवरी का दिन यहाँ बनभूलपुरा इलाके में नगर निगम ने कथित रूप से अवैध मदरसे को बुलडोजर से गिरा दिया। इसके बाद स्थानीय लोगों के साथ पुलिस की झड़प हो गई। police force पर पत्थरबाजी होने लगी। लोगों ने बनभूलपुरा थाने को चारों तरफ से घेर लिया। हालात ऐसे हो गए कि भीड़ ने पुलिस की गाड़ियों में आग भी लगा दी। हालात बिगड़ने के बाद Uttarakhand के मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। रिपोर्ट के मुताबिक Uttarakhand police ने हिंसा करने वालों को देखते ही गोली मारने का आदेश भी दिया है। इंडिया टुडे से जुड़े राहुल धर्मवाल की रिपोर्ट के मुताबिक haldwani nagar nigam ने ये कार्रवाई मलिक का बगीचा इलाके में की है। नगर निगम का कहना है कि madrasa और नमाज स्थल अवैध तरीके से बना हुआ था, इसलिए कार्रवाई हुई। 8 फरवरी को नगर आयुक्त पंकज उपाध्याय, सिटी मजिस्ट्रेट ऋचा सिंह सहित कई अधिकारी मदरसे को गिराने के लिए भारी पुलिस बल के साथ पहुंचे थे, लेकिन कार्रवाई के दौरान घरों से पत्थरबाजी होनी शुरू हो गई। रिपोर्ट के अनुसार इस पत्थरबाजी में कई पुलिस वाले और पत्रकार भी घायल हुए हैं। पुलिस ने जवाब में हवाई फायरिंग की और आंसू गैस के गोले तक छोड़े। इसके बाद भीड़ भी उग्र हो गई। घटनास्थल से कई वीडियो सामने आए हैं। एक वीडियो में दिखाई दे रहा है कि स्थानीय महिलाओं और पुलिस वालों के बीच बहस हो रही है। वहीं एक वीडियो में पुलिस वाले भीड़ पर लाठी चलाते हुए नजर आ रहे हैं। खबर है कि लोगों ने ट्रांसफार्मर में भी आग लगा दी, जिसके कारण इलाके में बिजली चली गई है। वहां प्रशासन के अधिकारी और पत्रकार भी फंसे हुए हैं। पुलिस ने कहा कि पत्थरबाजी और आगजनी में शामिल लोगों की पहचान की जा रही है। जिलाधिकारी ने बनभूलपुरा में कर्फ्यू लगा दिया है। रिपोर्ट बताती है कि 4 दिन पहले भी haldwani nagar nigam ने मदरसे को अतिक्रमण से हटाने की कोशिश की थी, लेकिन लोगों के विरोध के बाद फैसला वापस ले लिया गया। दोनों इमारतों को सील कर दिया गया था। नगर आयुक्त पंकज उपाध्याय की माने तो madrasa और नमाज वाली जगह पूरी तरह अवैध है। पास की 3 एकड़ जमीन पर नगर निगम ने वापस कब्जा कर लिया था। घटना के बाद मुख्यमंत्री धामी ने राज्य के मुख्य सचिव, DGP इंटेलिजेंस के अधिकारियों के साथ बैठक की। सीएम ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। बिगड़े हालात को देखते हुए 9 फरवरी को हल्द्वानी के सभी स्कूल बंद रहेंगे।
हल्द्वानी के बनभुला, Banbhoolpura क्षेत्र में न्यायालय के आदेशों के क्रम में प्रशासन की टीम अवैध अतिक्रमण को हटाने गई थी। वहां पर कुछ <clears throat> अराजक तत्वों के द्वारा पुलिस के साथ झड़प हुई है, पुलिस के साथ संघर्ष हुआ है वहां पर, और कुछ पुलिस के लोगों को, प्रशासन के लोगों को चोटें आई हैं। वहां पर अभी तत्काल अन्य कंपनियां पुलिस की और केंद्रीय बलों की भेजी जा रही है। सभी से शांति बनाने का हमने अपील की है। कर्फ्यू लगा दिया गया है और जो भी इसमें दंगाई होंगे, जो भी इस प्रकार का अतिक्रमणकारी होंगे, जिन्होंने आगजनी की है, उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी।
बनभूलपुरा उसी इलाके में आता है जहां पिछले साल रेलवे ने अतिक्रमण हटाने को लेकर नोटिस भेजा था।
रेलवे की जमीन पर बने घरों को एक हफ्ते के भीतर खाली करने का आदेश था, लेकिन मामला कोर्ट में जाने के बाद इस पर रोक लगी थी। इस पूरे मामले पर जो भी अपडेट्स होंगे The Lallantop आप तक जरूर पहुंचाएगा। ये तमाम जानकारी आपके लिए लेकर आए थे हमारे साथी साकेत। मेरा नाम दिव्यांशी समराव है। देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया।